मैं भारत बोल रहा हूं, जहां एक चाय बेचने वाला अपनी मेहनत के बल पर देश का प्रधानमंत्री बनकर देश का परचम पूरे विश्व में फैला रहा है, वहीं दूसरी ओर एक व्यक्ति अपने अलौकिक ज्ञान के बल पर इतिहास को ही बदलने पर तुला है। वह ज्ञानी व्यक्ति है Congress के युवराज Rahul Gandhi. आइए उनके अलौकिक ज्ञान का एक छोटा सा विवरण देते हैं। उनके अनुसार Coca-Cola का मालिक पहले अमेरिका में Shikanji बेचता था, वहीं मैकडोनल्ड रेस्तरां का मालिक एक ढाबा चलाता था। Rahul Gandhi एक ऐसी मशीन बनाने जा रहे हैं जिसमें एक तरफ से आलू डालो तो दूसरी तरफ से सोना निकलेगा। अगर Rahul Gandhi का ज्ञान और बुद्धि इतिहास पर लागू होते तो देखिए संसार कैसा होता। यही बच्चा अपोलो टायर्स का मालिक होता। स्टीव जॉब्स आईफोन बनाने के स्थान पर अमेरिका की गलियों में सेब बेचा करते। पेरीवेयर बाथरूम फिटिंग्स की शुरुआत कुछ ऐसे हुई होती। महान वैज्ञानिक न्यूटन लॉ ऑफ ग्रेविटी की खोज करने से पहले सेब के बागान में चौकीदारी किया करते। संसार का पहला एलईडी टीवी ऐसा होता। जवाहरलाल नेहरू द्वारा डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक लिखने से पहले भारत का अस्तित्व ही नहीं होता। धन्य है ऐसे महान ज्ञानी Rahul Gandhi जी महाराज।